गोरखपुर नगर निगम बोर्ड की सातवीं बैठक महापौर डॉक्टर मंगलेश श्रीवास्तव व नगर आयुक्त गौरव सिंह सोगरवाल की अध्यक्षता में नगर निगम के सदन हॉल में सकुशल संपन्न हुई। आपको बता दें कि नगर निगम में कुल 80 वार्ड हैं, जिनमें गायघाट के पार्षद केसी यादव ने मुद्दा उठाया कि हमारे वार्ड में अवैध कब्जा है। निगम का बुलडोजर गया और वापस चला आया, जिस पर नगर आयुक्त ने जवाब देते हुए कहा कि वहाँ पर राजस्व की समस्या है। इसके लिए निगम ने तहसील को पत्र भेजा है, जल्द ही समस्या का समाधान हो जाए। कुछ पार्षदों द्वारा नगर निगम के सदन हॉल में नगर निगम के कार्य से नाराज़ होकर आपस में झड़प हुई तथा नगर आयुक्त और मेयर के ऊपर हल्ला बोल हुआ। वहीं कुछ पार्षदों ने कहा कि जो ठेकेदार हैं वो ठीक काम नहीं कर रहे हैं और समय से काम नहीं कर रहे हैं, क्योंकि बरसात आने वाली है जिसकी वजह से समस्या हो रही है। नगर आयुक्त ने ऐसे ठेकेदारों का टेंडर रद्द करने के निर्देश दिए। वहीं महिला पार्षदों ने वार्डों में शव वाहन उपलब्ध कराने के लिए बात उठाई, जिस पर सभी पार्षदों ने सहमति दी। जिस पर नगर आयुक्त गौरव सिंह सोगरवाल ने कहा कि सीएसआर फंड से दो शव वाहन खरीदने के लिए बोला गया है। यदि नहीं होता है तो हम बोर्ड से फंड लेकर खरीदारी करेंगे। ये वाहन हर वार्ड के लिए उपलब्ध रहेगी। इस अवसर पर पार्षद केसी यादव, जुगनू सिंह, मनोज निषाद, आनंद साहनी, रविंद्र सिंह, लाली गुप्ता सहित अन्य लोग मौजूद रहे।